दोस्तो क्या आप भी एक अच्छा तगड़ा वर्कॉट करते हैं और प्रोपर डाइट भी लेते हैं इसके बावजुद आपकी बोडी नहीं बन रही और आपके शरीर की ग्रोथ भी नहीं हो पा रही तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसा कारण और गलतियों के बारे में बता जिससे आप जो भी खाएंगे वो आपके शरीर को लगेगा ही नहीं इसके लिए आप अपने खाने को चबा चबा कर खाए जिससे आपका डाइजेशन मद्बूत हो सके और आपका खना पचने लगे नमबर दू आपका टेस्टोस्टोन अगर आपको अपना मसल्स ग्रो करन होना है तो आपकी बोड़ी में टेस्टोस्टोन लेवल हाई होना चाहिए अगर टेस्टोस्टोन लेवल लो होगा तो आपकी बोड़ी नहीं बन पाई कि टेस्टोस्टोन को बढ़ाने के लिए अपने वर्काउट में लेग वसल्स को अच्छे से ट्रेंड करें जिससे लेकिन आपका goal muscle building और body बनाने का है तो आपको अपने body weight की दुगना protein खाना है जैसे अगर आपका weight 60 kg है तो आपको 120 kg protein की requirement है जिससे आपका muscle growth अच्छे से हो सके इनमें आप eggs, milk, peanuts, soya chunks और nuts ले सकते हैं नमबर 4, proper तरीके से workout ना करना दोस्तों, अक्सर लोग gym जाते हुए भी सही तरीके से workout नहीं करते हैं अक्सर workout को तेजी से और जल्दी जल्दी करके पूरा कर देते हैं अगर आप सही तरीके से अपने body पे pressure नहीं डालोगे तो आपके body भी response नहीं करेगी तो आपको slow motion में और सही तरीके से workout करना है जिससे आपके mind और muscles का connection बना रहे और आपका muscle contraction अच्छी तरह से हो सके नमबर 5, नीन का पूरा न हो पाना आज गल की new generation में mobile और internet के use से लोग देर रात तक सोते ही नहीं जिसके करना आपकी नीन पूरी नहीं हो पाती लेकिन क्या आपको पता है सोते वक्त ही आपी body repair होती है और तबी muscles की growth भी होती है इसलिए आपको 7-8 गंटे की अच्छी नीन लेनी है जिससे आपके body की recovery और growth तेजी से होने लगे